Punjab के पूर्व मंत्री Inderjit Singh Zira को उस समय पुलिस ने बुरी तरह पीट डाला जब उन्होंने अपनी इनोवा कार मुख्यमंत्री प्रकाश सिंह बादल के काफिले में घुसा दी। सुरक्षा व्यवस्था के मद्देनजर पुलिस ने Inderjit Singh की गाड़ी को तोड़ डाला और उनके साथ जमकर मारपीट की, जिसके बाद पुलिस उन्हें घसीटते हुए ले जा रही थी तो उनकी तबीयत बिगड़ गई, जिसके बाद उन्हें सेक्टर 16 के अस्पताल में भर्ती करवाया गया है। बताया जा रहा है कि उन्हें हार्ट की प्रॉब्लम भी है और उन्हें आईसीयू में भर्ती करवाया गया है। वहीं इस घटनाक्रम को लेकर Punjab के मुख्यमंत्री की सुरक्षा पर सवाल खड़े हो गए हैं। बताया जा रहा है कि किसान खेत मजदूर सेल सेल Punjab के चेयरमैन और पूर्व मंत्री जीरा भूमि अधिग्रहण बिल को लेकर अपना विरोध दर्ज करवा रहे थे।
ਇਹ ਗੇਟ ਤੇ ਘਿਰਾਓ ਕਰਨ ਆਏ ਆ।
ਕੌਣ ਕੌਣ ਸੀ ਭਾਜੀ?
ਇੰਦਰ ਸਿੰਘ ਜੀਰਾ।
ਅੱਛਾ, ਫਿਰ ਕੀ ਹੋਇਆ ਭਾਜੀ?
ਫਿਰ ਕੁਝ ਨਹੀਂ, ਉਹਨੂੰ ਲੈ ਗਏ ਫੜ ਕੇ।
और इस खबर पर हमारे साथ न्यूज रूम से जुड़ चुके हैं हमारे संवाददाता मनोज राठी। मनोज, आपसे जानना चाहेंगे कि सीएम प्रकाश सिंह बादल के काफिले में ये जो सेंध का मामला आया है, तो क्या ताज़ा जानकारी है आपके पास?
जो मामला सामने आया है एकदम जो है ये पूर्व मंत्री जो है जगजीत सिंह जीरा, उन्होंने जो है सीएम के काफिले पे सेंध करने की कोशिश की और उनके काफिले में घुसने की कोशिश करी। उसी समय जो है जिस तरह से विधानसभा सत्र चल रहा है, हरियाणा का और Punjab का विधानसभा सत्र चल रहा है, कड़ी सुरक्षा के इंतजाम किए गए हैं। Chandigarh पुलिस के आला अधिकारी और Punjab पुलिस के आला अधिकारी, हरियाणा पुलिस के आला अधिकारी वहाँ पर मौजूद हैं, वहाँ पर ड्यूटीज़ लगी हैं। लेकिन जिस जिस समय जो है Punjab के मुख्यमंत्री प्रकाश सिंह बादल का जो काफिला वहाँ से विधानसभा के और गुजरा, तभी जो है इनोवा गाड़ी जो है जिसमें पूर्व मंत्री इंद्रजीत जीरा और उनके एक पीए और उनके ड्राइवर ने उनके जो काफिले के बीच में जो है इनोवा कार जो है वहाँ पे घुसा दी, तो तभी जो है यहाँ पर एकदम सनसनी सी फैल गई। लेकिन गाड़ी को रोकने की कोशिश करी गई, पुलिस मुलाजिम जो है वहाँ पर Punjab के मुलाजिम जो थे या उनके सुरक्षा के जो वहाँ पे इंतजाम किए गए थे, हालांकि सीएम काफिले को आगे भेज दिया गया, उसकी गाड़ी का जो पीछा करके उसको रोका गया और उसी बीच यहाँ पर तीनों लोगों को यहाँ पर रोकने की कोशिश की।
जी।
यहाँ पे हाथापाई भी जो है पुलिस के साथ इंद्र सिंह जीरा और उनके पीए की यहाँ पर पुलिस वालों के साथ जमकर यहाँ पर हाथापाई भी हुई। उसके बाद जिस समय जो है उनको यहाँ पर थाने में लेके जा रहे थे, तभी जीरा की जो है हालत ख़राब हो गई, जिसको देखते हुए उनको अस्पताल, जनरल अस्पताल सेक्टर 16 Chandigarh में भर्ती कराया गया है। ताज़ा यहाँ पे अभी जानकारी ये मिली है कि वो आईसीयू में भर्ती हैं, उन्हें हार्ट की प्रॉब्लम है, उसको देखते हुए उनकी हालत जो है वो अभी गंभीर बताई जा रही है। लेकिन जिस तरह से हमारी अफसरों से बात हुई है, पुलिस आला अधिकारियों से बात हुई है, उनका साफ तौर पे कहना था कि कड़ी सुरक्षा के बीच में उन्होंने अपनी गाड़ी जो है इनोवा कार जो है उन्होंने सीएम काफिले के बीच में जो है जानकर की जो लेकर आए थे उसी को रोकने की कोशिश की थी और पुलिस ने उनको रोकने की कोशिश की, लेकिन वो नहीं रुक पाए। उनको पीछे से जो है सीएम का काफिला आया था, काफ़ी दूर से जो है कड़ी सुरक्षा, जब सीएम का काफिला जब गुजरता है तो काफिला जो है सारी ट्रैफिक को रोक दिया जाता है, लेकिन उनको पीछे से रोका गया था, लेकिन वो अपनी नहीं रुके थे और अपनी इनोवा गाड़ी को जो है सीएम काफिले के बीच में एकदम जो है लाने की कोशिश की थी और उनको रोकने की भी जो है कोशिश की जा रही थी, लेकिन वो सीएम काफिला नहीं रुका और उनको जैसे ही उनका काफिला आगे बढ़ा, बैरिकेड लगा के पुलिस ने जो है इंद्र सिंह जीरा उनको रोकने की कोशिश की, लेकिन वो नहीं रुके और उन्हें अपनी गाड़ी जो है वो राउंड अबाउट पर चढ़ाकर जो है चढ़ाने की कोशिश करी और वहाँ से भागने की भी कोशिश करी। जिस तरह से पुलिस अफसरों ने बताया है, उनको पुलिस ने रोका, उनको रोकने की भी कोशिश करी, लेकिन उनके साथ हाथापाई जो है वो करी है। तो कहीं ना कहीं हम कह सकते हैं दीपिका कि जिस तरह से मुख्यमंत्री की काफिले में जो है सेंध करना, इतनी कड़ी सुरक्षा के बीच में जो है एक गाड़ी का घुसाना, कहीं ना कहीं सुरक्षा के इंतजामों की जो है लापरवाही जो है सामने दिखाई देती है। जी।
जी मनोज, कड़ी सुरक्षा के बावजूद भी इस तरह की घटना सामने आना और वो भी उस समय जब विधानसभा सेशन चल रहा है, तो इसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे?
जी बिल्कुल दीपिका, जिस तरह से मैंने पहले बताया कि विधानसभा सत्र जो है चल रहा है Punjab का और हरियाणा का एक ही विधानसभा सत्र चल रहा है और काफ़ी कड़ी सुरक्षा के इंतजाम किए गए हैं, क्योंकि वहीं पर मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर जो हरियाणा के मुख्यमंत्री हैं उसी विधानसभा में साथ में जो लगती है, उसके साथ ही में जो Punjab का विधानसभा सत्र चल रहा है वहाँ पर जो है सीएम का काफिला और ये लगातार जो है पिछले हफ्ते से चल रहा है और अगले पिछले आगे अगले आने वाले दिनों में भी जो है इसका अभी चालू रहने वाला है। तो कहीं बहुत ज़्यादा कड़ी सुरक्षा के जो है इंतजाम किए गए हैं, हर जगह जो है कड़ी सुरक्षा तैनात की गई है, पुलिस अधिकारी तैनात किए गए हैं, पुलिस बल तैनात किया गया है, Punjab के अधिकारी यहाँ पर तैनात किए गए हैं, हरियाणा के अधिकारी गए हैं। तो कहीं ना कहीं हम कह सकते हैं कि जिस तरह से यहाँ पे काफिले के अंदर सेंध कर जाना, अपनी गाड़ी जो है सीएम के आगे लेके जाना, एक बहुत बड़ी यहाँ पर लापरवाही सामने आती है, क्योंकि कड़ी क्योंकि सूत्रों की अगर माने तो यहाँ पर जो जितने अधिकारी हैं, जो पुलिस आला अधिकारी हैं, उन पर जो है गाज गिर सकती है, क्योंकि सुरक्षा की एक तरह से पोल यहाँ पर खुलती नजर आ रही है कि सीएम के काफिले में एक गाड़ी का एकदम सामने आ जाना या गाड़ी का उसके साथ में से चलना, तो कहीं ना कहीं यहाँ पर एक जो है लापरवाही सामने आ रही है। तो कहीं ना कहीं यहाँ पर जो है मुख्यमंत्री जो है इस बात पर पुलिस अधिकारियों पर जो है गाज गिरा सकते हैं। जी।
जी मनोज, जैसे कि बताया जा रहा है कि पूर्व मंत्री Inderjit Singh Zira को उस घटना के बाद अस्पताल में आईसीयू में भर्ती करवाया गया है, तो अब उनकी हालत कैसी बनी हुई है?
जी बिल्कुल, जो पूर्व मंत्री हैं, मैं बताना चाहूँगा, जो पूर्व मंत्री हैं कांग्रेस के Inderjit Singh Zira, वो एक किसान खेत मजदूर सेल के चेयरमैन भी हैं और लगातार भूमि अधिग्रहण के खिलाफ जो हैं वो यहाँ पर रोष प्रदर्शन करते हैं। उनका साफ तौर पे कहना था कि जिस तरह से भाजपा अकाली ने चुनावों से पहले जो भाजपा ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जो वायदे किए थे किसानों के लिए, लेकिन जो वायदे हैं उनको भूल कर किसानों को गुमराह करने की कोशिश की है और भूमि अधिग्रहण जो बिल लेकर आए हैं किसानों को किसानों को जो है यहाँ पर उनके उनके साथ गुमराह करने की कोशिश करी, उनके साथ धोखा किया है और किसानों को मारने का एक तरह से काम किया है, चाहे वो Punjab की बात हो चाहे वो हरियाणा की बात हो। लैंड एक्विजिशन बिल लाकर जो है यहाँ पर भाजपा ने यहाँ पर धोखा दिया है और भाजपा अकाली का गठबंधन जिस तरह से यहाँ पर Punjab में है और हालांकि मुख्य मुख्यमंत्री ने भी यहाँ पर वायदा किया था किसानों के साथ, उनको जिस तरह से उनको वायदे किए थे बड़े बड़े, लेकिन कांग्रेस लगातार इसका विरोध करती नजर आ रही है। जिस तरह से कांग्रेस जो विधायक हैं उन्होंने भी सदन से वॉकआउट लगातार किया है, भूमि अधिग्रहण बिल पर चर्चा मांग रहे हैं, लेकिन उसी के उसी के तहत जो है यहाँ पर आज जो है इंदर सिंह जीरा जो है यहाँ पर विधानसभा सत्र आए थे और उसी के विरोध में जो है अपनी शिकायत दर्ज करवाने आए थे।
जी।
उनका साफ तौर पे कहना था कि भूमि अधिग्रहण बिल को जो है वापस लिया जाए और जिस तरह से भाजपा अकाली की जो ये पॉलिसी चल रही है उसको खत्म किया जाए, क्योंकि इससे जो है किसानों को काफ़ी जो है नुकसान हो रहा है। अगर हम बात करें तो इंदर सिंह जीरा की हालत जो है अभी अस्पताल में जो है आईसीयू में भर्ती हैं और डॉक्टरों के मुताबिक जो एक हार्ट के वो एक पेशेंट है उनके जो है उसीलिए आईसीयू में भर्ती किया है और उनकी हालत जो है अभी गंभीर बताई जा रही है। जी।
जी मनोज, आपका धन्यवाद इस जानकारी के लिए।
खबरों की दुनिया में आइए। हमारे साथ कहीं भी और कभी भी जुड़िए। हम मिलेंगे Facebook पर, हम दिखेंगे यूट्यूब पर, हमें फॉलो कीजिए Twitter पर। खबरों के साथ बने रहिए रात दिन।